हेलो दोस्तों 4G Study 99 और यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम लोग भौतिक विज्ञान का एक बहुत ही महत्पून टॉपिक पर मुख बैग्यानी की अंत्र उपकरण और उनके परियोग के बारे में पढ़ने वाले हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक बिनमरी निवेदन है कि प्लीज वीडियो को अंत्र तक देखिए और कमेंट करके जरूर बताए कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा मापक यंत्र जैसे बिवीन रासी दाब ताप डिस्टेंस अस्पीड इत्यादी को मापने के लिए कई यंत्रों का परियोग किया जाता है कुछ महत्पुन मापक यंत्र निम्न है जैसे कि बैरो मीटर बैरो मीटर का उपयो हम लोग आयूमन लिये दाप को मापने वाले यंत्रों के रूप में करते हैं इसमें अलग-अलग द्रोज जैसे जल पारा नित्यादी का परियोग किया जाता है ज्यादा था हम लोग को बैरोमीटर में पारा धातु का ही यूज़ देखने को मिलता है नेक्स है आमीटर आमीटर का उप्योग हम लोग बिदुधारा को एमपियर में मापने के लिए करते हैं किस में मापने के लिए करते हैं? MPR में मापने के लिए करते हैं नेक्स्ट है अल्टिमीटर अल्टिमीटर का उपयोग दोस्तों हम लोग बिमानों की उचाई को मापने के लिए किसकी उचाई बिमानों की उचाई को मापने के लिए हम लोग अल्टिमीटर का उपयोग करते हैं नेक्स्ट है audio phone, नेक्स्ट क्या है audio phone, audio phone का उपयोग हम लोग सुनने में सहार्ता के लिए कान में लगाया जाने वाला यह के यंत्र है, जिसकी सहार्ता से हम लोग किसी प्रकार की sound को सुन पाते हैं, नेक्स्ट है एनिमो मीटर क्या है एनिमो मीटर एनिमो मीटर का उपयोग हम लोग दोस्तों वायू की सक्ति और गति को मापने के लिए करते हैं ताकि इसे हमें यह पता चल पाता है कि वायू की गति की तिव्रता कितनी है और वायू कितनी दाव सक्ति से किसी और तिसा में बह रही है नेक्स्ट है कैलोरी मीटर क्या है कैलोरी मीटर का उपयोग हम लोग उस्मा की मात्रा को मापने वाले यंद्र के रूप में करते हैं किसी मात्रा का उस्मा की मात्रा का नेक्स्ट है कार्डिग्राम, कार्डिग्राम का उप्योग दोस्तों हम लोग मनुष की हिर्दय, मनुष की हिर्दय की गति को मापने वाले यंत्र के रूप में करते हैं, मनुष की हिर्दय की गति को मापने वाले यंत्र के रूप में करते हैं, नेक्स्ट है कार्बूरेटर, बॉक्स का उपयोग उतरधशन दिशा के निधारन करने के लिए किया जाता है दोश्तों कमक पास बॉक्स का उपयोग ज़्याधत तर魚 नाविक लोग अपने यात्रा के दो दुरान करते हैंसा ब difficult chipomeitives कव्त और दो नेक्स्ट है कारलीपस का उप्योग दोस्तों बिलनाकार वस्तुगों के अंदर तथा बाहर के ब्याश को मापने के लिए किया जाता है किसके लिए किया जाता है करलीपस का उप्योग बिलनाकार वस्तुगों के अंदर तथा बाहर के ब्याश को मापने के लिए किया जाता है क्रोनोमीटर का उपयोग हम लोग जहाज के सही समय का पता लगाने के लिए करते हैं अगनी सामक का उपयोग हम लोग आग बुझाने वाले यंद्र के रूप में करते हैं नेक्स्ट है डेनियल सेल डेनियल सेल का उपयोग दोस्तों हम लोग किसी परिपत में डिस्ट धारा किस परकार की धारा दोस्तों डिस्ट धारा के प्रवा के लिए करते हैं next is density meter density का मतलब होता है ढ़ना तो और density मीटर का उप्योग हम लोग भनातों को मापने के लिए करते हैं next है Panama Meter Dynamo Meter का उप्योग दोस्तों हम रोग किसी इन जन द्वारा उत्पन सक्ति को मापने के लिए करते हैं किस्के करते हैं सक्ति को मापने के लिए नेक्स है दोस्तों डिक्टा फोन डिक्टा फोन दोस्तों अपनी बात आदेश दूसरे बेक्ति को सुनाने के लिए आवाज रिकॉर्ड आवाज को रिकॉर्ड करने वाला यंद्र के रूप में करते हैं डिक्टा फोन का व्यों किसके करते है आदेस यह आपनी बात को दुसरों को सुनाने के लिए record करने वाला sound को record करने वाला यंत के रूप में करते हैं next है दोस्तों aerometer, aerometer का उपयोग, दोस्तों Y U तथा gas के भार, तथा उसका घंठतु को मापने के लिए करते हैं next है accumulator, next क्या है? एक्यू मूलेटर का उपयोग दोस्तों हम लोग बीधूत उर्जा को संचीत करने वाले यंद्र के रूप में करते हैं एक्यू मूलेटर का उपयोग किसे लिए करते हैं बीधूत उर्जा को संचीत करने वाले यंद्र के रूप में करते हैं नेक्स्ट है दोस्तों, एपी काय असकोप, एपी काय असकोप का उप्योग दोस्तों, हम लोग अपरदर्सी चीत्रों को और परदर्सी चीत्रों को परदे पर प्राप्त करने वाले यंद्र के रूप में करते हैं, दोस्तों, एपी काय असकोप से दोस्तों, हम लोग परदे पर किसी चीत्र को दिखाने वाले यंद्र की रूप में करते हैं इसके चीत्र परदे पर हम लोग देख सकते हैं नेक्स्ट दोस्तों हईLS 10 मीटर 10 मीटर 11th Metro का उफ्योग दोस्तों हम लोग सुरे कि त्यवरता का निधारन करने के लिए करते हैं कि नेक्स्ट है दोस्तों ओडो मीटर क्या है ओडो मीटर ओडो मीटर का उप्योग दोस्तों हम लोग बाहन द्वारा पहिए बाहन के पहिए द्वारा तय की गई धूरी को मापने की लिए करते हैं नेक्स्ट है एक्सिलरो मीटर क्या है एक्सिलरो मीटर का उप्योग बाहन की चाल की ब्रीधी दर को मापने के लिए करते हैं नेक्स्ट है दोस्तों बैरो मीटर का उप्योग हमलोग वायूदाव को मापने के लिए करते हैं नेश्ट है दोस्तो बैरो ग्राफ, बैरो ग्राफ का उप्योग आई मन लिए दाप को मापने एवं स्वता ग्राफ पर चितरित करने के लिए किसले किया जाता है, ग्राफ पर चितरित करने के लिए, नेश्ट है दोस्तो बोलो मीटर, क्या है, बोलो मीटर, बोलो मीटर का बीजु तूर्जा को पिजु तूरजा को बदलने के लिए करते हैं डाइनेमो का उप्योग किसले करते हैं यांति कुर्जा को बिदू तूर्जा में बदलने के लिए नेक्स्ट है दोस्तो डालेसिस मसीन डालेसिस मसीन गुर्दा यानि किर्नी खराब होने की स्थिति में रक्त सोधन करने वाले यंत्र के रूप में हम लोग इसका उप्योग करते हैं नेस्ट है दोस्तों इलेक्ट्रोस्कोप इलेक्ट्रोस्कोप का दोस्तों हम लोग उप्योग विदुतावेस को पता लगाने के लिए करते हैं नेक्स्ट है दोस्तों इलेक्ट्रो मीटर क्या है इलेक्ट्रो मीटर का उप्योग हम लोग विवांतर को मापने के लिए करते हैं नेक्स्ट है दोस्तों इलेक्ट्रिक मीटर क्या है इलेक्ट्रिक मोटर क्या है इलेक्ट्रिक मोटर का उप्योग हम लोग दोस्तों बीधु तूर्जा को यांति कूर्जा में बदलने के लिए करते हैं दोस्तो इलेक्टिक मोटर का उपयोग जादा तर हम लोग जमीन से पानी को निकालने वाले यंद्र के रूप में करते हैं। जादा तर यूज पानी निकालने के लिए हैं इलेक्टिक मोटर का यूज होता है। इलेक्ट्रोन माईक्रोस्कोब की सहता से अतिम सुच्म जिवानु जिससे हम लोग अपनी नंगी आंखों से नहीं देख पाते हैं उनको देखने के लिए इलेक्ट्रोन माईक्रोस्कोब का यूज किया जाता है नेश्ट है दोस्तों इंडो अस्कोप क्या है इंडो अस्कोप का यूज दोस्तों मानो शरीर के अंदर के भाग जैसे कहीं पे किसी तरह का कोई शमश्या आ जाता है जिसे बाहर से हम लोग नहीं देख पाते हैं इंडोस्कोप की सहाता से हम लोग मानुसरीर के अंदर के भाग को देख पाते हैं नेक्स्ट है दोस्तो फेडो मीटर क्या है फेडो मीटर फेडो मीटर का उपयोग दोस्तो हम लोग समुद्र की गहराई को मापने के लिए करते हैं सोरी यहां पर फैदो मीटर होगा ठीक है दोस्तों फैडो मीटर का उपयोग दोस्तों समुद्र की गहराई को मापने वाले यंद्र के रूप में करते हैं नेक्स्ट है दोस्तों गलवैनो मीटर गलवैनो मीटर का उपयोग दोस्तों बीदु धारा की प्रवलता को मापने के लिए क्या करने के लिए बीदु धारा की प्रवलता को मापने के लिए येश्ट है दोस्तों है डोस्तों हाइड्रो होन का उप्योंग हम लोग दूस्तों पानी के अंदर ध्होनी को सुने वाले जंदर के रूप में करते हैं । फून का उप्योग जादाता दोस्तों गोता खुर लोग यूज करते हैंSLे थैकने साथ है दोस्तों हाइग्रुमीटर हाइग्रुमीटर neut inquomitom का पेवुलोग द्सतों वायुमंदली अद्रता को मापने वाले आन्टरूप में करते है कि गृत्त य》 मनली आद्रता को मापने के लिए करते हैं नेक्ट है दोस्तों हाइड्रो मीटर नेक्ट क्या है हाइड्रो मीटर हाइड्रो मीटर का विपको दोस्तों द्रव के आप पेच्छी गनतु को मापने के लिए करते हैं किसके द्रव को आप पेच्छी गनतु को मापने के लिए करते हैं नेक्स्ट है दोस्तों केस को सोरी काइमो ग्राफ काइमो ग्राफ नेक्स्ट क्या है काइमो ग्राफ का उप्योग दोस्तों हम लोग हीर्दय तथा फेफ्रों हीर्दय और फेफ्रों को गति अस्पंदन का ग्राफ अंकित करने वाले यांद की रूप में करते हैं इसका उप्य पीटल में।